जो लोग एक healthy sex life जी रहे हैं और अन्चाही pregnancy या unwanted pregnancy से बचना चाहते हैं उन्हें birth control methods यानि कि गर्भर निरोधक तरीकों के बारे में और family planning methods के बारे में जानकर होनी चाहिए तो आज की वीडियो में हम 15 ऐसे गर्भर निरोधक तरीके यानि की contraceptive methods और family planning methods के बारे में जानेंगे जो अन्चाही या unwanted pregnancy को रोकने में मदद कर सकता है Welcome to Think Pill, मैं हूँ Dr. Rupal और Med Digest के नए episode में friends आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Contraception या गर्भ निरोधक तरीकों की 5 categories है तो सबसे पहले हम बात करते हैं barrier methods के बारे में barrier methods यानि की इस तरह के गर्भ निरोधक तरीके जो sperm को एक तक पहुचने से रोकते है barrier method में सबसे पहले आता है male condoms यानि की पुर्षों के लिए condoms condoms pregnancy के साथ साथ sexually transmitted disease जैसे की AIDS, HIV से भी बचाव करता है condoms अक्सर latex rubber के बने होते हैं और ये किसी भी medical store, supermarket और online खरीदे जा सकते हैं male condoms 80% effective है अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में पुर्षों के condoms approximately 10 rupees per condom के मिलते हैं और government hospitals में या government family planning centers में condoms free of cost मिलते हैं दूसरे तरीके का barrier method है female condoms यानि की महिलाओ के लिए condoms sex के दौरान female condom भी इस्तमाल किया जा सकता है pregnancy को रोकने के लिए male condom और female condom में से कोई भी एक इस्तमाल किया जाता है female condom 79% effective है अंचाही pregnancy को रोकने में female condom का cost approximately 90 rupees per condom का है तीसरे तरीके का barrier method है diaphragm जो की महिलाओ के इस्तमाल के लिए है ये एक इस तरह का गर्भ निरोदक सादन है जो महिला अपने vagina या योनी में sex के पहले रखती है अक्सर एक spermicidal jelly यानि के शुकरानों मारने की दवा के साथ इस diaphragm को इस्तमाल किया जाता है इस diaphragm को sex के कुछ घंटों पहले महिला अपने योनी या वजायना में रखती है इससे sex होने के बाद अप्टू 6 घंटे तक योनी में रख सकते है लेकिन इस diaphragm को कभी भी 24 घंटे से ज्यादा समय वजायना में ना रखे इस गर्ब निरोधक तरीके से 90% अंचाही या unwanted pregnancy से बचाव होता है ये diaphragm अभी तक इंडिया में freely available नहीं है चौथे तरीके का barrier method है cervical cup या cervical cap जो की महिलाओ के इस्तमाल के लिए है cervical cap एक नरम सिलिकॉन का cup जैसा है जो वजायना यानि की योनी के अंदर एकदम पीछे की तरफ सेक्स के कुछ घंटे पहले रखा जाता है ऐसा करने से sperm यानि के शुकरानू गर्बाशय में मौजूद अंडे तक नहीं पहुंच सकते ये गर्बनिरोधक तरीका 85% एफेक्टिव है अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में cervical cap या cervical cup इंडिया में 16,000 यानि की 16,000 से लेकर 18,000 तक अवेलिबल है पांचवे तरीके का barrier method है contraceptive sponge जो की महिलाओ के इस्तमाल के लिए है ये contraceptive sponge एक polyurethane foam का बना है जिसमें spermicide यानि की शुक्रानों मारने की दवा भी होती है इस contraceptive sponge को महिला अपने योनी में एकदम अंदर की तरफ रखती है जिससे शुक्रानों को गर्बाशेक तक जाने का रस्ता ब्लॉक हो जाता है ये गर्बनिरोधक तरीका 78% effective है अन्चाही pregnancy या unwanted pregnancy को रोकने में इसका cost approximately 3000 रुपीज पर पीस का आता है छटा तरीके का barrier method है spermicide जो की महिला या पुरुष दोनों ही इस्तमाल कर सकते है spermicide एक ऐसा chemical है जो sperm या शुक्रानों को निश्क्रिय या नाकाम कर देता है spermicide को male, female condoms, cervical cup और diaphragm के साथ contraceptive effect यानि की गर्बनिरोधक असर को और भी ज्यादा बढ़ाने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है spermicide gel को sex के 10 minute पहले इस्तमाल में लिया जाता है इसका spermical effect एक घंटे तक रहता है spermicide gel को इस्तमाल करने के लिए डॉक्टर के prescription की जरूरत नहीं होती ये गर्ब निरोधक तरीका 71% effective है अन्चाही या unwanted pregnancy को रोकने में ये non-oxynol 9 gel में available है और approximately 2000 रुपीज का मिलता है अक्सर non-oxynol 9 को condoms या vaginal moisturizers के साथ भी mix किया जाता है जो थोड़ा सा सस्ता होता है और online available होता है तो ये बात हुई barrier methods यानि के इस तरह के गर्ब निरोधक तरीके जो sperm को एक तक पहुचने से रोकते है तो अब हम जानते हैं hormonal methods के बारे में यानि कि इस तरह के गर्ब निरोधक तरीके या birth control methods जो ovulation को रोकते है ovaries में से egg को release होने से रोकते है और इस तरह conception यानि की गर्ब धारन होने नहीं देते सबसे पहला hormonal method जो अंचाही या unwanted pregnancy को रोकता है वो है contraceptive pills यानि की गर्ब निरोधक गोली है combined pills जो estrogen और progesterone hormone क्या combination है ये गोली को regular without stop 21 दिन या 28 दिन तक यानि की 28 दिन तक हर रोज लेनी होती है ये गोली लेने वाली महिलाओ को regular periods आते हैं combined pill की brand names है unwanted 21 tablet या overall L tablet overall L tablet का detail review मैंने किया है इसका link मैंने description box में दिया है दूसरा hormonal method जो अंचाही या unwanted pregnancy को रोकता है वो है hormonal patch ये एक transdermal patch है जो त्वचा पर लगाया जाता है जो गर्भावस्ता को रोकने के लिए synthetic estrogen और progesterone hormone जारी करता है इस patch को तीन हफते में एक बार बदलना होता है ये hormonal patch अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में 90% effective है ये patch evra के नाम से available है लेकिन अब तक इंडिया में freely available नहीं है हाला कि कुछ metro cities के clinics में ये available है तीसरा hormonal method जो अंचाही या unwanted pregnancy को रोकता है वो है hormone के injections ये injection डेपो प्रोवेरा के नाम से जाने जाते है इसे इस injection को हर 12 हफतों में doctor अपने clinic में महिला को देते है जिससे अंचाही या unwanted pregnancy को रोक सकते है ये hormone का injection अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में 90% effective है ये hormone के injection के बंद करने के बाद महिला तुरंद pregnant नहीं होती लेकिन 10 महिला फिर से pregnant बन सकती है ये single injection का cost approximately 300 रुपे का होता है जिसमें doctor की fees included नहीं है चोथा hormonal method जो अंचाही या unwanted pregnancy को रोकता है वो है vaginal ring vaginal ring एक नरम plastic ring है जिसे योनी में रखा जाता है ये vaginal ring लगातार estrogen और progesteron hormone को खून में release करता रहता है जिसकी वज़े से pregnancy नहीं होती इस vaginal ring को 3 हफतों तक योनी में रखा जाता है उसके बाद इसको 7 दिन के बाद फिर से नहीं vaginal ring को इस्तमाल में लिया जा सकता है vaginal ring अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में 95% effective है vaginal ring का approximately cost है 800 रुपीज पर पीस तो ये बात हुई hormonal methods यानि के इस तरह के गर्ब निरोधक तरीके या birth control methods जो hormones estrogen और progesteron के माधियम से ovulation को रोकते है ovaries से एक को release होने से रोकते है और इस तरह conception यानि की गर्ब धारन होने नहीं देते अब हम बात करते हैं intrauterine devices और implants के बारे में intrauterine devices और implants एक long term गर्ब निरोधक तरीका है intrauterine devices यानि की IUD एक छोटा T यानि की इस तरह T आकार का plastic तामबे का साधन है जिससे एक डॉक्टर एक महिला के गर्बाशे में रखता है इस IUD या intrauterine device को बिना निकाले लगातार पात साल तक गर्बाशे में रख सकते हैं IUD में मौझूद तामबा या कॉपर सर्वाइकल म्यूकस को गाड़ा बनाता है जिसकी वज़से शुक्राणू अंडे तक पहुच नहीं सकते और नश्ट हो जाते हैं इसके अलावा ये एक फर्टिलाइजड एक को इंप्लांट होने से भी रोकता है आजकल मार्केट में कॉपर या तामबे के IUD के अलावा हार्मोनल IUD भी मिलते हैं जो लगातार हार्मोन्स को खून में रिलीस करते रहते हैं IUD यानि की intrauterine device अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में 99% effective है कुछ महिलाओ को IUD यानि की intrauterine device की वज़े से irregular periods और menstrual cramps आते हैं regular copper tea का approximately cost 300 रुपे का है जिसमें doctor की fees included नहीं है लेकिन ये government hospitals में free of cost मिलता है और जो हार्मोन वाले copper tea होते है उस device का cost approximately 3500 यानि की 3500 रुपे का है दूसरा गर्ब निरोदक तरीका या contraceptive device है hormonal implant ये एक नया और latest तरीका है अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने का अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने के लिए एक doctor महिला के arm यानि की बाह में एक छोटी सी माचिस की तीली जैसी device subcutaneously implant करता है जिससे उस महिला को pregnancy नहीं होती ये hormonal implant लगातार progesteron hormone को खून में release करता है जिसकी वज़े से गरबावस्ता नहीं होती इस implant को हर तीन साल पर बदला जाता है hormonal implant अंचाही या unwanted pregnancy को रोकने में 99% effective है ये अभी तक इंडिया में freely available नहीं है लेकिन कुछ metro cities में available है इसका approximate cost 3500 यानि की 3500 रुपे का है जिसमें doctor की fees included नहीं है तो अब तक हमने देखा कि अंचाहे या unwanted pregnancy को रोकने के लिए क्या barrier methods और क्या hormonal methods को इस्तमाल किया जाता है और इनका cost क्या है साथ में हमने ये भी देखा कि intra uterine device और implants क्या है किस तरह इस्तमाल किये जाते है और इनका cost क्या है अब आगे के वीडियो में हम जानेंगे natural family planning method और permanent sterilization के बारे में लेकिन उससे पहले friends अगर आपको इस वीडियो से महत्वपुन जानकरी मिल रही है तो इस वीडियो को फटाफट like कर दीजिए लाइक देने में कंजूसी मत कीजिए लाइक देना बिल्कुल ही free of cost है और जो हमारे चैनल पर नए है उनका हमारे थिंक पिल के परिवार में बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी इस चैनल को फटाफट subscribe कर लीजिए इस चैनल को subscribe करना भी free of cost है और subscribe करते समय बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह की interesting videos publish करूँ तो तुरंट इसका notification आपको मिल जाए और आप मेरा video सबसे पहले देख सकते हो तो चलिए अब नजल डालते है Natural Family Planning Method पर इस गर्ब निरोधा तरीके में menstrual cycle को बराबर track किया जाता है और महिला के fertile period के दर्वियान sex को avoid किया जाता है अगर आपको जानना है कि आपका fertile period क्या है तो उसके लिए आप clue mobile application इस्तमाल कर सकते हैं clue mobile application के जरीए कैसे आप आपकी menstrual cycle को track कर सकते हो इसका detailed demo मैंने इस video में दिया है को रोकने में 75% effective है ये mobile application बिल्कुल free of cost है अब हम बात करते है गर्ब निरोधन का permanent तरीका जिससे sterilization भी कहा जाता है sterilization महिलाओं में और पुर्षों में दोनों में कर सकते हैं ये एक तरीके का surgical procedure है जो pregnancy को permanently या कायम के लिए रोक देता है जिसमें पुर्षों में vasectomy करते है और महिलाओं में tubal ligation करते है पुर्षों में vasectomy में उन नलियों को काटा जाता है जो शुकराणू को transport करती है ये एक छोटा operation है जिसे hospital में भरती होने की कोई जरूरत नहीं है महिलाओं में tubal ligation करते है इस operation में fallopian tubes यानि की वो नलिया जो अंडे को गरबाशे तक ट्रांसपोर्ट करती है इन नलियों को बंद और सील किया जाता है एक बात का friends ध्यान रखिए इस तरह के operation non-reversible है मतलब ये कायम स्वरूप है इसको फिर से reverse नहीं किया जा सकता पुर्षो में vasectomy का approximately cost है 4000 रुपे का और government hospitals में ये free of cost हो जाता है महिलाव में tubal ligation का approximately cost है 4,500 रुपे का लेकिन ये भी government hospitals में free of cost हो जाता है एक आखरी गरब निरोदग तरीका है जो इन सब category से अलग है वो है emergency contraception सेक्स के दौरान जब भी condom फट जाता है या कोई अन्या गरब निरोदग तरीका fail हो जाता है तो अन्चाही या unwanted pregnancy को रोखने के लिए इस तरीके को अपनाया जाता है इसके लिए एक हार्मॉन पिल को सेक्स के तीन दिन के अंदर लिया जाता है जैसे की आई पिल जिसमें high dose of liver norgestrol होता है अगर आपको आई पिल के बारे में डीटेल में जानकरी चाहिए तो आप मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हो आई पिल के वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है अन्चाही या unwanted pregnancy को रोखने के लिए कभी-कभी doctors IUD यानि कि intra uterine device को sex के 5 दिन के अंदर लगवाने की सला भी दे सकते हैं अगर emergency contraceptive को सही समय पर इस्तमाल किया जाए तो ये अन्चाही या unwanted pregnancy को रोखने में 99.9% effective होता है तो ये थे कुछ गर्ब निरोधक या contraceptive तरीके थे जिसकी मदद से आप अन्चाही या unwanted pregnancy को रोख सकते हो अगर आपको इन में से कोई भी तरीका इस्तमाल करना हो तो आपने डॉक्टर की सला जरूर लीजिए तो फ्रेंज आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको इस विशय पर कोई प्रशन या प्रतिक्रिया हो तो जरूर उसे comment section में लिख दीजिए अगर आपको इस वीडियो से महत्वपुन जानकरी मिली हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक और शेर कीजिए तो आज की वीडियो में सिफ इतना ही अगले वीडियो में आपसे फिर बुलाकात होगी तब तक की लिए, stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome